यह दही के साथ खाने में बहुत ही सौधिश्ट लगते हैं, दही और कत्रा बन के तयार हैं हम बना रहे हैं सिंगाड़े के कत्रा, ब्रत वाले, यह सिंगाड़ी का आटा है लिया है, मैं इसको अच्छे से छली में डालके छान लेती हूँ में बना गी के इसे हलका हलका भूल लेती है, जिसे इसका कच्चापन निकल जाती है, यह हलका भूल चुका है, हमकि इसको गेस को बंत कर देती ओ, आप इस शेंगाड़ी के आटे को ठंडा होने के लिए रख देती हूँ, अगर गरम पानी डालेंगे तो इसमें गाञ्फे है इसलिए मैं इसके पहले ठंडा करतीओ इसके बाद इसका गोल बनाूंगा तो मैं कड़ाई में एक बड़ा चमाची घीड डाल लेतीओ और सिंगाड़े के आटे का गोल बना लेती हैं मैंने एक कप संगाड़े का आटा लिया एक कप यह चीनी लिया है आप अपने स्वाधानुसार चीनी डालें कम मीठा खाते हो तो कम डालें और ज्यादा मीठा खाते हो तो ज्यादा डालें यह सिंगाड़े का आटा मेरे ठंड तो बहुत जल्दी जमनी लग जाता है मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालके इसका गोल बना लेती हूं मैंने जितना सिंगाडी का अटा लिया है एक कप मैंने सिंगाडी का अटा लिया है मैंने तीन कप पानी लिया है कि थोड़े थोड़े करके गूल बनातेंशिएच शुछ मैने अच्य से कौहूंढ लिए अधियान रहा सो इसको को इसे म्होंण नहीं होनी चाहिए कि मैंने एक कप के लिए एक कप शिर्गाडी के लीए थीन कप पानी लियाए एक कप चीनी लिए यह मैने गोल डाल दिया इसे चीनी भी डाल देती हूं करती हूं गोल गैस बंद करके डाला कियोंको डालते यह गाड़ा होने लगता है अब मैंने गैस चला दिया अब इसे लगातार चलाती हो और अपरपम कुछ ढालना जाहिए या एक अब्रत्में कोई भी बतोrą समय खाय जा सकती है तक भूल ये गाड़ा होने लग जै है, इसे लगातार चलाते रहे तक ये नीचे नीचे कड़ाई से लग जाएगा इसे जब तक अच्छे से इसे प ölवल ने ने लग जाए, अधकने ने लग जाए जब तक इसको चलाते यह अच्छे से पक चुका है सिंगाड़ी काटा अम इसको थाली में निकाल लेते हैं और कि यह अच्छ ककल मैंने पहले ती-इस प्राख गी से पैज में व सब्सक्राइब है कि मैंने अब ठाली में निकाल लिया इसको पूरी ठाली में फैला दीती ही नहीं कि आज बम के लिएथ अब में इनके उपर से थोड़ा सा घी और डाल दूगी तो यह उपर से भी अच्छी तरह से चिकने हो जाएगे इस तरह से इनको फैलाने में भी आसानी होगी यह चम्मत से नहीं चिपकेंगे घी लगा होगा तो इस तरह से इनको पतले-पतले फैला दे यह सिहाड़ी के कत्रा बनके तयार हैं यह ठंडे होगा है मैंने काट लिए हैं आप जैसे काटना चाहो वैसे काट लो मैंने इस सेफ में काटे हैं कतली जैसे काजु कतली होती है उस तरह से बहुत पतले हैं बहुत मोटे नहीं इतने ही मोटे अच्छे लगते बहुत ज्यादा मोटे नहीं अच्छे लगते यह खानें बहुत स्वाधिश्ट होते हैं आ यह दही के साथ खाओ तो बहुत अच्छी लगते हैं इह कतला बनके तैयार हैं शिगाडी के इन्हें निकालके फिर दिखाती हूँ ये ब्रत्य स्पेसल सिंगाडी के आटे के कत्रा बनके तयार हैं बहुती स्वादिश्ट देखने में भी बहुत अच्छी ये दही के साथ खाने में बहुती स्वादिश्ट लगते हैं कत्रा बनाते समय कुछ बातों को ध्यान रखें सिंगाडी को हलका सा भूण दे भूर के ठंडा कर ले और ठंडा करने के बाद उपना गोल बनाले एक कप इसका सिंगाडी का आटा हो तो तीन कप पानी डाले एक कप चीनी डाले चीनी अपने स्वादा अनसार डाले और उसका पहले से ही गोल बना ले उसमें एक चम्मस गी डाले बड़ी चम्मस ज्यादा डालना चाहें तो ज्यादा भी डाल सकते हैं फिर ये कड़ाई में डालके गोल और कत्रा बना ले ओने जो इन रुके नहीं इने चलाते रहें यह चिंगाड़ी काटब बहुत जल्दी जमने लग में लग जाता है इसलिए इसलिए इसको बरावर चलाते रहें और सिगारी के कत्रा बनके तयार हो जाते हैं इस तरह से यह दही के साथ बहुती स्वादिश्ट लगते हैं दही के साथ कत्रा खाएं और खोलें